इस लेक्चर के अंदर हम बात करेंगे linear regression के ऊपर और हम आहिस्ता आहिस्ता सारे कॉन्सेप्ट्स को समझते जाएंगे एंड एट द एंड हम linear regression के टाइप्स देखने के बाद हम linear regression को python के अंदर परफॉर्म करके भी देखेंगे। तो ये जो आज का सेशन है ये बहुत इंपॉर्टेंट है बेस्ड ऑन कि आप रिग्रेशन को कैसे समझते हैं, रिग्रेशन को अप्लाई कैसे करते हैं और रिग्रेशन होती क्या है एट द एंड, ठीक है। एंड then हम बाद में देखेंगे कि python के अंदर जब आप रिग्रेशन को यूज़ करते हैं तो कौन-कौन से ऐसे मैट्रिक्स हैं जिनकी बेस पे आप रिग्रेशन के एल्गोरिथम को एवेल्युएट करते हैं। सो बेसिकली हमारे पिछले लेक्चर पे बेस्ड आज का लेक्चर होगा, but we will see in advance कि कौन-कौन सी चीज़ें हमने यहाँ पे पढ़नी है। सबसे पहले बात करते हैं रिग्रेशन की। रिग्रेशन जैसे कि नाम से जाहिर है, आपको मैंने पहले भी बताया कि machine learning को दो तरीकों से हम बांटते हैं बेसिकली, एक होती है रिग्रेशन, एक क्लासिफिकेशन। इसके अलावा भी और टाइप्स हैं लेकिन दो मेन टाइप्स होती हैं। रिग्रेशन वो चीज़ होती है कि जब आपने किसी एक न्यूमेरिक वेरिएबल को प्रिडिक्ट करना होता है तो आपके पास प्रॉपरली एक न्यूमेरिक वेरिएबल आता है। तो इसी से आज हम स्टार्ट करते हैं अपने लेक्चर का। मैं अपनी स्क्रीन आपके सामने शेयर करता हूं and here you can see the screen. So सबसे पहली बात यह है कि हमारे पास जो रिग्रेशन होती है उसकी मेन जो <clears throat> रीज़न है वो क्या होती है। फॉर एग्जाम्पल अगर आप गौर करें, हमने यहाँ पे रिग्रेशन को अगर देखें, रिग्रेशन रिग्रेशन हमारे पास एक ऐसा machine learning एल्गोरिथम जो हमें प्रेडिक्ट करके लेबल जो है वो एट द एंड एक न्यूमेरिक वैल्यू दे, न्यूमेरिक वैल्यू। से फॉर एग्जांपल मेरे पास इनपुट है कुछ और एक मेरे पास है आउटपुट, ठीक है। यानी कि x ये है, ये इसको x1 कह दें, x2 कह दें, यानी कि दो हमारे पास इनपुट वेरिएबल्स हैं जिन्हें हम फीचर्स बोलते हैं और इसकी बेस पे हम तीसरे को प्रेडिक्ट कर रहे हैं विच इज़ कॉल्ड y। और y हमारे पास अगर इसकी डेटा टाइप, टाइप देखी जाए तो ये अगर न्यूमेरिक हो, यानी कि कॉन्टिन्यूस न्यूमेरिक हो, कॉन्टिन्यूस वेरिएबल हो, या आपके पास ये कॉन्टिन्यूस भी हो सकता है, इंटीजर भी हो सकता है, but it should be in continuous manner, ठीक है। तो अगर आपके पास ये कॉन्टिन्यूस वेरिएबल है और आपका y प्रेडिक्शन आप कर रहे हैं तो इस चीज़ को हम बोलते हैं रिग्रेशन की प्रॉब्लम, यानी कि आप जिस चीज़ को प्रेडिक्ट करना चाह रहे हैं वो एक न्यूमेरिक वेरिएबल है। तो इतना आसान है जी रिग्रेशन को समझना, ठीक है। ये होती है रिग्रेशन जब आप किसी भी एक चीज़ को प्रेडिक्ट कर रहे हो और वो एक न्यूमेरिक वेरिएबल है। और अगर ये न्यूमेरिक ना होता और ये कोई कैटेगोरिकल वेरिएबल हो जो y है हमारे पास, तो उसको हम बोलते हैं, क्या बोलते हैं, क्लासिफिकेशन, ठीक है, उसको हम कहते हैं classification. But for now we are talking about numeric variables in Y, और वो है रिग्रेशन की प्रॉब्लम। अब रिग्रेशन को पढ़ते हुए आपके सामने कई किस्म के सवालात आते हैं कि रिग्रेशन कितनी किस्म की है, कौन-कौन से वेरिएबल हो गए तो क्या बनेगा, और किस तरीके से हम रिग्रेशन को देख सकते हैं। रिग्रेशन को समझने के साथ-साथ अगर आप लीनियर भी साथ लगा दें, फॉर एग्जांपल मैंने बात की कि linear regression, लीनियर, लीनियर लगा दें रिग्रेशन के साथ, तो इसका मतलब ये हुआ कि ऐसी रिग्रेशन की प्रॉब्लम जो लीनियरिटी पे डिपेंड करती है, ठीक है। तो ऑब्वियसली आपने एक न्यूमेरिक वेरिएबल को प्रिडिक्ट करना है, लेकिन आप डेटा की लीनियरिटी की बेस पे उसे प्रिडिक्ट करेंगे। <coughs> ठीक हो गया। इसका मकसद ये हुआ कि जब आप लीनियरिटी की बात करते हैं तो अगर आपके पास यहाँ पे से फॉर एग्जांपल एक्स वन है और दूसरी साइड पे वाई है, ठीक है, ये दो वेरिएबल हैं, तो इन दोनों का जो रिलेशन है ये लीनियर रिलेशन होना चाहिए। एक को अगर एक्स एक्सिस पे ड्रॉ करते हैं, दूसरे को वाई एक्सिस पे, तो इनका linear regression, अ, लीनियर जो है वो रिलेशन होना चाहिए। यानी कि जब आप इनका स्कैटर प्लॉट ड्रॉ करें तो इनका जो रिलेशनशिप है, यानी कि के डी ई लाइन हो जा या आप ट्रेंड लाइन की बात करें, तो ये बिल्कुल इस तरीके से लीनियर हो, यानी कि या तो ये ऊपर वाली साइड पे जा रही हो या ये कुछ इस तरीके से हो, something like this, like this, मतलब ये कि इसके इर्द गिर्द सारे पॉइंट स्कैटर हुए हों, ठीक है, और या ये किसी और वे में भी लीनियर हो सकता है। तो लीनियरिटी इसकी शर्त है, ठीक है। सो linear regression हमारे पास क्या होगी, ये बेसिकली एक data science का बेसिक एल्गोरिथम है और इसके अंदर आपके पास एक वेरिएबल इस तरीके से होगा, दूसरा वेरिएबल इस तरीके से होगा, ये एक से भी ज़्यादा भी हो सकते हैं, ठीक है। एक्स वन है, एक्स टू भी हो सकता है, एक्स थ्री भी हो सकता है। हम इसकी टाइप्स में जाके देखेंगे किस तरीके से। तो इसका मतलब है कि सभी वेरिएबल्स का आपस में लीनियर लिंक जो है वो होना ज़रूरी होता है। अब हमारे पास कई किस्में आ जाती हैं linear regression की। फिर linear regression में हमारे पास कितनी किस्में हैं मैं अभी आपको बताता हूँ। सबसे पहले हमारे पास आ जाती है simple linear regression, simple linear regression, और फिर हमारे पास आगे आ जाती है मल्टी linear regression या multiple linear regression, linear regression, और इसी तरीके से हमारे पास और भी किस्म की linear regression आ जाती हैं विच वी विल सी इंशाल्लाह in upcoming lectures. But for now अगर आप simple linear regression को समझना चाहें तो हम यहीं से स्टार्ट करेंगे कि simple linear regression क्या होगी हमारे पास, ठीक है। सो सबसे पहले हम simple linear regression से बिल्कुल स्टार्ट करेंगे कि simple linear regression किस तरीके से हमें इम्पैक्टफुल साबित हो सकती है।
जैसे कि नाम से जाहिर है कि simple linear regression के सबसे simplest form of linear regression, छोटी से छोटी फॉर्म क्या हो सकती है? छोटी से छोटी फॉर्म ये हो सकती है कि एक आपके पास इनपुट वेरिएबल हो और एक ही आउटपुट वेरिएबल हो। This is the simplest form of linear regression. और अगर आप इसको सिंपलेस्ट फॉर्म को simple linear regression बोलें तो ये कोई गलत बात नहीं होगी, ठीक है। इसी वजह से इसका नाम पड़ा है simple linear regression. और इसके अंदर काफ़ी कुछ छुपा हुआ है जो आज हम डिस्कस करने वाले हैं। अब यहाँ पे आप अपना 30 से 40 सेकंड्स लें और प्लीज़ सर्च कीजिएगा ज़रा गूगल पे जाके कि simple linear regression होती क्या है और उसकी डेफिनेशन क्या है। I am putting a time for 30 second और इन 30 सेकंड्स के अंदर आपने सर्च करना है simple linear regression क्या होती है। Let's go. चलें 55 सेकंड कर देते हैं। Your time starts now. क्योंकि इंटरैक्टिव वे में अगर हम पढ़ेंगे तो हमें ज़्यादा सीखने को मिलेगा, अदरवाइज़ हमें सीखने को सही तरीके से नहीं मिलेगा। ठीक है जी, तो आपका टाइम यहाँ पे ख़त्म हुआ। अब हम देखते हैं कि ये किस तरीके से हमारे पास simple linear regression जो है काम करती है। ठीक है, मैं स्क्रीन आपके सामने दोबारा लेके आता हूँ। अब आपको मैं और भी डिटेल में बताता हूँ कि किस तरीके से हमारे पास linear regression जो है वो ईजीली हम समझ सकते हैं। linear regression के अंदर जैसे आपने देखा आपके पास एक वेरिएबल यहाँ पे है, ठीक है, और एक वेरिएबल है यहाँ पे। फॉर एग्जांपल ये दो लगा लें या दो से ज़्यादा लगा लें, ठीक है, तो यहाँ पे एक आ गया। अब आपको पता है कि ये जो दो वेरिएबल हैं इनके ऊपर ये तीसरा डिपेंड कर रहा है, तो इन्हें हम बोल सकते हैं इंडिपेंडेंट, इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स, ठीक है। तो ये हो गए इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स। कौन से वेरिएबल्स हो गए ये? Independent variables. और अगर आप इन इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स को देखें तो दूसरा जो होगा ये कौन सा होगा? ये होगा डिपेंडेंट, डिपेंडेंट वेरिएबल, ठीक है। इसका मतलब ये है कि अगर आपके पास simple linear regression की आप बात करें तो एक आपका इंडिपेंडेंट वेरिएबल है which is your kind of input variable, X उसको बोल सकते हैं, और ये आपका डिपेंडेंट वेरिएबल है जिसको हम बोल सकते हैं वाई, ठीक है। इसका मतलब ये है कि एक की बेस पे आप दूसरे को प्रिडिक्ट करते हैं। तो सिंपली यही चीज़ है कि अगर आपके पास <coughs> सॉरी एक्स एंड वाई हैं। एक्स कोई भी एक वेरिएबल हो सकता है। मैं इसको एग्जाम्पल के तौर पे कह देता हूँ कि आप अगर यहाँ पे एक्स की बात करें तो हम इसको कह सकते हैं कि this is kind of food, आप कितना इनटेक करते हैं, और वाई जो है ये आपका वेट है, ठीक है। तो ये दो वेरिएबल हैं आपके पास, एक है इंडिपेंडेंट, फूड जो है इंडिपेंडेंट है क्योंकि आप इसको खुद से ऐड कर रहे हैं, डोजेज बना रहे हैं, और इसके ऊपर डिपेंड कर रहा है आपका वेट। जब आप इनको ड्रॉ करें एक्स और वाई एक्सिस पे, जो मैंने पहले भी अर्ज़ की आपसे, तो एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस पे ड्रॉ करने के बाद इन दोनों वेरिएबल्स का अगर आपके पास से फॉर एग्जांपल आप इतना फूड खाते हैं तो आपका जो वेट है वो किस मिकदार से ऊपर जाता है, ठीक है। आप वहाँ पे स्कैटर प्लॉट ड्रॉ करते जाएं और इन दोनों का इस तरीके से एक लीनियर पॉइंट बन जाएगा, और अगर आप इसमें से ट्रेंड लाइन गुजारें तो ये इन पॉइंट्स को सभी को रीड करके आपको प्रॉपर एक लाइन जो है यहाँ पे मिल जाती है। अब simple linear regression में क्या होता है, simple linear regression के अंदर आप इस लाइन को स्टडी करते हैं। होता क्या है, जब मशीन को आप एक्स और वाई देते हैं ना, यानी कि एक्स और वाई, इस मिसाल के अंदर एक्स आपका फूड है और वाई आपका वेट है। जब आप मशीन को या सॉफ्टवेयर को आप ये दो वैल्यूज़ देते हैं ना, वन टू थ्री फोर फाइव और यहाँ पे फाइव सिक्स सेवन एट नाइन, तो वो क्या करती है मशीन इस डेटा से सीखना स्टार्ट करती है। से फॉर एग्जांपल आपका डेटा कुछ इस तरीके से ड्रॉ है एक्स और वाई का, यानी कि जहाँ पे एक्स की वैल्यू है वहाँ पे वाई की वैल्यू है। अगर आपको कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स का याद है जो मैंने मैथमेटिक्स में पढ़ाया था, तो ये स्कैटर प्लॉट कार्टेशियन कोऑर्डिनेट्स के ऊपर हमने बनाए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हमारे पास एक्स एक्सिस में फूड है, वाई एक्सिस में हमारे पास क्या होगा, हमारे पास वेट होगा। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ वेट और यहाँ पे लिख देता हूँ फूड। अब आप गौर कीजिएगा, ये प्लॉट कर, करने के बाद मशीन क्या करती है ना, जो सॉफ्टवेयर होता है, जो Machine Learning का एल्गोरिथम है, मशीन ने डेटा से सीखना होता है, ठीक है। मशीन क्या करती है, इन सभी पॉइंट्स को मद्देनज़र रखते हुए ना अपनी एक लाइन खींचती है। से फॉर एग्जांपल मशीन कहती है कि मैंने इस डेटा पॉइंट से पहले स्टार्ट में ये सीखा कि ये एक लाइन जो है इन पूरे के पूरे पॉइंट्स को शो करवाती है और इन पूरे के पूरे पॉइंट्स जो हैं वो इस, इस लाइन के ऊपर डिपेंड करते हैं। या आप कह सकते हैं कि पूरे पॉइंट्स से मैंने ये सीखा कि अगर कोई नया पॉइंट आए तो ये एक लाइन हमें जो एक इक्वेशन देगी, for example y is equal to m x plus b, ये मुझे एक इक्वेशन मिलती है जिसकी बेस पे मैं y को प्रेडिक्ट कर सकती हूँ। फॉर एग्जाम्पल अगर आप यहाँ पे m की वैल्यू को फाइंड कर लें और बी की वैल्यू को फाइंड कर लें, ठीक है, तो आपके पास कोई भी एक्स की वैल्यू अगर होगी, फॉर एग्जांपल सात है, आठ है, नौ है, तो आप वाई को प्रेडिक्ट कर सकते हैं। यानी कि इन तीन वैल्यूज़ को आप अगर जांच लें तो आप वाई को प्रेडिक्ट कर सकते हैं। लाइन हमें बताती है एम और बी की वैल्यू ऑब्वियसली, और हमारे पास फिर एक्स की वैल्यू जो है हम खुद ऐड करते हैं। तो Machine Learning क्या करती है, हमें अननोन की वैल्यू बताती है, ठीक है, यहाँ तक आप याद रखिएगा। <clears throat> अब होता क्या है, ये y is equal to m x plus b, जो m है हमारे पास और जो b है हमारे पास, ये दो वैल्यूज़ हमें लाइन से मिलती हैं। कौन सी लाइन से? ये जो लाइन हमने यहाँ पे ड्रॉ की है, ये वाली लाइन हमें ये दो वैल्यू देती है, m की वैल्यू और b की वैल्यू। और ये लाइन का परफेक्टली फिट होना ज़रूरी है, ताकि क्यों? ताकि ये सारे के सारे छोटे-छोटे पॉइंट्स इससे खुश रहें, ठीक है। हमने ये वाली एक लाइन लगाई, इससे फॉर एग्जांपल हमारे पास m की वैल्यू आ गई, से फॉर एग्जांपल कि आपके पास जी m की वैल्यू है, मैं यहाँ पे m ही कह देता हूँ जी छः, और जो b की वैल्यू है मेरे पास सात है, छः और सात, ठीक है। अब अगर इस इक्वेशन में m की वैल्यू छः है प्लस और जो b की वैल्यू सात है, अगर मैं ये दोनों ऐड करता हूँ तो आपको पता है अगर x मेरे पास दो होगा तो छः दो बार बारह जमा सात उन्नीस, तो y मेरे पास उन्नीस हो जाएगा। इसका मतलब है कि मैंने यहाँ पे प्रेडिक्ट किया कि x जब दो होगा y इसका उन्नीस हो जाएगा, ठीक है। So that is how you can actually predict y। लेकिन ट्रेनिंग के दौरान आपके पास जो एक मॉडल आता है that gives you this equation, ठीक है। और इसी इक्वेशन को एक और रंग में भी लिखा जाता है जिसको हम बोलते हैं y is equal to beta naught plus beta one x, ठीक है। ये क्या होता है, हम इसको अब स्टडी करते हैं कि ये किस तरीके से हमारे पास ये दोनों वैल्यूज जो हैं वो आती हैं, ठीक है। अब अगर आप गौर करें, हमारा पहला काम सबसे इंपॉर्टेंट जो होता है simple linear regression के अंदर वो ये होता है कि हमने जब ये लाइन ड्रॉ करनी है ना, ये सारे पॉइंट्स जो हैं इससे खुश रहें। अब अगर आप गौर करें ना, ये सारे के सारे पॉइंट इस लाइन से खुश नहीं हैं। वजह क्या है, ये वाले पॉइंट कहते हैं ले भाई बहुत आला लाइन लग गई है, ये वाला पॉइंट भी कहता है बस ठीक है मैं खुश हूँ, ये वाले पॉइंट्स भी कहते हैं कि ठीक है मैं खुश हूँ, ठीक है। और फिर, और फिर आपके पास ये वाले पॉइंट भी कहते हैं बहुत मैं खुश हूँ, ये वाले पॉइंट्स भी कहते हैं मैं खुश हूँ, ठीक है, ये वाले पॉइंट्स भी कहते हैं मैं खुश हूँ। जब आप आहिस्ता आहिस्ता इन पॉइंट्स को देखते जाते हैं तब आपको समझ लगती है कि जो फासला जितनी पास है किसी पॉइंट का, यानी कि आप जितने पॉइंट से जितना पास हैं किसी भी पॉइंट से, वो लाइन के पास जो जो पॉइंट है वो खुश हैं, जो दूर हैं वो कहते हैं कि जी मैं नहीं इससे खुश, ये वाला कहते हैं मैं नहीं खुश, मैं नहीं खुश, मेरे से इतनी दूर है लाइन, हमें क्या पता। यानी कि कुछ करीबी लोग इससे खुश हो गए हैं, दूर वाले नाराज़ हो गए हैं। रीज़न क्या है कि हर पॉइंट का डिस्टेंस इससे बहुत दूर है, ये जो दूर वाले पॉइंट हैं ये नाराज़ हैं, करीब वाले कहते हैं जी हम खुश हैं। तो अब आपने क्या अंदाज़ा करना है, एक ऐसी लाइन, एक ऐसी लाइन लगानी है कि सारे के सारे पॉइंट्स खुश हो जाएं इस लाइन से। यानी कि एक ऐसी इक्वेशन बनानी है यहाँ पे जिसमें m की और b की वैल्यू या in other words b one और बीटा, बीटा नॉट और बीटा, बीटा वन की वैल्यू आपके पास आए। यानी कि ये दो वैल्यूज़ जो हैं ये ऐसी वैल्यूज़ हैं जिनके ऊपर ये लाइन की स्लोप और इंटरसेप्ट डिपेंड करता है। अब मैं आपको समझाता हूँ कि ये क्या चीज़ें हैं दोनों, ठीक है। अगर आप गौर करें, हमारे पास जहाँ पे x ज़ीरो है तो इसको हम बोलते हैं y इंटरसेप्ट। याद है y इंटरसेप्ट क्या होता है? Y इंटरसेप्ट क्या है? ये बीटा नॉट जो है बेसिकली ये y इंटरसेप्ट है, यानी कि ऐसा पॉइंट जहां पे वो लाइन y को क्रॉस कर रही है, ठीक है, ये y इंटरसेप्ट है। ये जहां पे लाइन क्रॉस करेगी ये हो गया y इंटरसेप्ट, मतलब यहां पे क्रॉस करती है तो ये y इंटरसेप्ट है, यहां पे क्रॉस करती है तो ये y इंटरसेप्ट है। फॉर एग्जांपल अगर यहां पे क्रॉस की है तो इसकी वैल्यू होगी zero one two two point five, तो ये यहाँ पे इस तरीके से हम बीटा नॉट की वैल्यू ले लेंगे, यानी कि y इंटरसेप्ट की, ठीक हो गया। और जो हमारे पास बीटा वन है ये स्लोप है। स्लोप की वैल्यू किस तरीके से होती है? से फॉर एग्जांपल अगर आपने इस तरीके से एक लाइन बनाई है, ठीक है, फॉर एग्जांपल ये मैं ग्रीन लाइन कुछ ऐसे खींचता हूँ, ये आपका हो गया जनाब beta one point, sorry beta naught, ये वाला, ठीक है। और स्लोप क्या होगी, अगर आप गौर करें <coughs> आपकी स्लोप ये होगी कि आपने इस तरीके से लाइक दिस, आपके पास ये जो एंगल आ रहा है ना, ये जिस तरीके से ये टेढ़ा हो रहा है उसको हम स्लोप बोलते हैं, ठीक है। ये जो आपके पास पॉइंट वैल्यूज आ रही है ये वाली, ठीक है। मिसाल के तौर पे अगर ये लाइन मेरे पास कुछ इस तरीके से होती लाइक दिस, तो इसका स्लोप पॉइंट यहाँ से ऐसे होता लाइक दिस, ठीक है। सो हमारे पास जितनी लाइन फ्लैट होती जाएगी उतनी स्लोप कम होती जाएगी, जितनी लाइन जो है हमारे पास अमूदी होती जाएगी उतनी स्लोप ज़्यादा होती जाएगी। तो होता क्या है, हम स्टार्ट में यानी कि मशीन स्टार्ट में एक रैंडम लाइन खींचती है, ठीक है, रैंडम लाइन खींची। फॉर एग्जांपल ये हमारे पास एक रैंडम लाइन आ गई, सारे पॉइंट इससे खुश नहीं हुए। तो मशीन क्या करती है, इस एक लाइन को एडजस्ट करना स्टार्ट कर देती है, इस साइड पे घुमाना शुरू कर देती है, लाइक दिस, कि अब खुश हो, वो कहते नहीं, अब खुश हो, वो कहते नहीं, अब खुश हो, वो कहते नहीं। फिर एक पॉइंट ऐसा आता है जहाँ पे आके सारे पॉइंट्स का डिस्टेंस जो है वो मिनिमम हो जाता है, यानी कि उससे आगे पॉसिबल ही नहीं है कि लाइन से हर पॉइंट दूर हो। इस एक स्ट्रेटजी को हम के लाइन को फिट करने को, गुडनेस ऑफ फिट को हम कई तरीक़ों से देख सकते हैं। या तो हम ये कह सकते हैं कि ग्रेडियंट डिसेंट एक मेथड है जिसको हम पढ़ेंगे भी आने वाले दिनों के अंदर, कि उसके थ्रू आप ये फिट कर सकते हैं लाइन को। इससे क्या होता है, आपने एक लाइन खींची, ये सीधी लाइन है, ठीक है, ये आपने खींच दी, ये सीधी लाइन से कोई भी पॉइंट खुश नहीं था। आपने क्या किया, अच्छा मैं टेढ़ा करता हूँ इसे, ये टेढ़ा किया, ठीक है। वो बात कहते हैं ना कि अगर सीधी उंगली से घी ना निकले तो उंगली टेढ़ी करनी पड़ती है। तो अगर आप इसको यही मुराद समझें कि अगर ऐसे आप चम्मच घी में डालेंगे तो कुछ नहीं निकलेगा, तो आपको टेढ़ा करके डालना पड़ेगा। So this is how you can actually have an idea कि आपने सीधी लाइन लगाई, आर्बिट्रेरी कोई भी एक लाइन लगाई, सारे पॉइंट खुश नहीं हुए, फिर वो आहिस्ता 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 फिट होती गई अनटिल that point जहाँ पे सभी का डिस्टेंस जो है वो प्रेडिक्टेड वैल्यू से कम हो गया। यानी कि मिसाल के तौर पे अगर आप गौर करें कि ये हमारे पास एक पॉइंट है, ये वाला, ये दूसरा पॉइंट है, ये तीसरा पॉइंट है, ये चौथा पॉइंट है, ये पांचवा पॉइंट है, ये छठा पॉइंट है, ये सातवां, ये सात पॉइंट मैंने लगाए, ठीक है। अब मैं यहाँ से एक लाइन खींचता हूँ, दिस वन, ठीक है, ये मैंने एक लाइन खींची, it should be linear line by the way, क्योंकि मैं हाथ से ड्रॉ कर रहा हूँ तो sometimes it it doesn't look like a linear line but it is linear line. अब आप क्या करते हैं, ये जो यहाँ पे ये लाइन जा रही है ना, ये प्रिडिक्टेड वैल्यू है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल आपकी ओरिजिनल वैल्यू ये है, ये वाली, ठीक है। प्रिडिक्टेड क्या है कि इसी के पास आपकी लाइन पे ये वाली प्रिडिक्टेड है, ये ओरिजिनल है तो ये वाली प्रिडिक्टेड है, ये ओरिजिनल है तो ये वाली प्रिडिक्टेड है, ये ओरिजिनल है तो ये वाली प्रिडिक्टेड है, ये ओरिजिनल है इसकी भी ये है, इसकी ये वाली ओरिजिनल प्रिडिक्टेड है। तो ये जो लाइन है ये बेसिकली मशीन सीख रही है कि इस पॉइंट की बजाय मैं यहाँ पे आ जाऊँगी, इस पॉइंट की बजाय मैं यहाँ पे आ जाऊँगी, ताकि मैंने इसको भी खुश रखना है पॉइंट को, इसको भी खुश रखना है। अब ये खुशी में रखने के लिए ये जो लाइन हमें मिलती है ये हमें दो चीज़ें बताती है। Number one is this one beta naught, ठीक है, क्योंकि हमने बोला है कि y is equal to beta naught plus beta one x, ठीक है। अब हमने क्या किया, y is equal to beta naught, beta naught की वैल्यू तो हमें तब मिल गई ना जब ये लाइन लगी और यहाँ पे इंटरसेप्ट आ गया वाई का। तो इंटरसेप्ट ऑफ वाई क्या होता है, जहाँ पे एक्स ज़ीरो हो, यानी कि यहाँ पे एक्स ज़ीरो हो गया, इस जगह पे वाई की वैल्यू क्या है, ये हमने मैथमेटिक्स में भी देखा था। तो हमें हमारे पास इंटरसेप्ट आ गया विच इज़ दिस वन, वो कोई भी वैल्यू यहाँ पे होगी तो आप लिख देंगे, ठीक है। तो ये इंटरसेप्ट हो गया बीटा नॉट, ठीक है। सेकेंडली अब हमने क्या देखना है, हमने अब चेक करना है कि स्लोप की वैल्यू कितनी है। से फॉर एग्जांपल अगर मैं <clears throat> यहाँ पे इस पॉइंट की बात करूँ जो यहाँ पे हमने लगाया हुआ है, so we can actually have an idea कि स्लोप की वैल्यू कितनी आती है। और ये हमने खुद से कैलकुलेट नहीं करनी, ये हमें Machine Learning का एल्गोरिथम बताता है। तो एक तो चीज़ के तिरछापन कितना है, ये तिरछापन यानी कि स्लोप कितनी है, दूसरी चीज़ ये वाई पे कहाँ पे टकरा रही है, ये दो चीज़ें मिलके आपको क्या देती हैं, एक इक्वेशन बना देती हैं, एक ये वाला एक ये वाला पॉइंट, ठीक है। और एक्स आपके पास क्या होगी, जो भी आप एक्स की वैल्यू रखेंगे। जब आपके पास ये लाइन आ गई है, ठीक है, अब ये जो है ये प्रिडिक्टेड वैल्यू है, ये ओरिजिनल वैल्यू है। अब यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस, इस डिस्टेंस को हम बोलते हैं कि एरर्स कितनी है, यानी कि <coughs> इसको हम शो करते हैं एप्सिलॉन से भी कर सकते हैं, ठीक है। इसका जो इक्वेशन होती है this is called Y predicted minus Y original, जो आपकी इनिशियल वाई थी, ठीक है, इसको ओरिजिनल भी कह सकते हैं आप, यानी कि प्रिडिक्टेड से ओरिजिनल का फ़र्क कितना है, ठीक है। और इसी को हम एप्सिलॉन यानी कि रेजिडुअल्स भी बोल सकते हैं या हम इसको रैंडम एरर्स बोलते हैं। तो पहली चीज़ तो ये कि रैंडम एरर्स जो हमारे पास आती हैं वो ज़ाहिर बात है जब किसी चीज़ को हमने जनरलाइज करना है तब हमारे पास रैंडम एरर्स आ जाएंगी, ठीक है। सो यहाँ पे आपने देखा कि हमारे पास रैंडम एरर्स भी हैं और हमारे पास जो वैल्यूज़ हैं वो सीधी सीधी इस तरीके से हम काउंट कर लेंगे, राइट। प्रिडिक्टेड से इसका फ़र्क, फॉर एग्जाम्पल प्रिडिक्टेड की वैल्यू है इकहत्तर, सॉरी ओरिजिनल की वैल्यू है इकहत्तर, हमारे पास जो प्रिडिक्टेड लाइन है उसकी वैल्यू है इक्यासी, तो हम क्या करेंगे, प्रिडिक्टेड में से इकहत्तर माइनस इक्यासी कर देंगे, तो ये हमारे पास आ गया रेजिडुअल, वो कितना होगा माइनस दस, ठीक है। समझ आई बात की? सो इस तरीके से आप काउंट कर सकते हैं कि ओरिजिनल और प्रिडिक्टेड में कितना फ़र्क है। अगर आपके पास इस तरीके से रेजिडुअल्स आ गए सारे के सारे, यानी कि आपके पास रेजिड्यू वैल्यूज़ आने लग गई, उसकी बेस पे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपका जो एरर है वो कितनी जा रही है। और हमने असल में ये वाली एरर्स हर पॉइंट की मिनिमम पे लेके आनी है, मिनिमम पे, सही हो गया, मिनिमम पे लेके आनी है। कितनी मिनिमम हो सकती है, मतलब माइनस सात से मैं ऊपर नहीं जा सकता, ठीक है, माइनस सात से ऊपर नहीं जा सकता। अगर मैं माइनस सात से माइनस छः पे जाऊंगा तो कोई और पॉइंट नाराज़ हो जाएगा, तो इसका मिनिमम माइनस सेवन हुआ। सो हमने क्या करना है, इसको मिनिमम वैल्यू पे लेके आना है। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया कि आपके पास रेजिड्यूज होते हैं या, अ, रेजिडुअल्स होते हैं, रेजिडुअल्स बोलते हैं इसको, रैंडम एरर्स को रेजिडुअल्स। इनका, इनका मकसद क्या है, ये हमें बताते हैं कि कितना फ़र्क है आपकी लाइन से ओरिजिनल वैल्यू का, ठीक है। और बेस्ट फिट लाइन क्या करती है, जिसमें पॉसिबिलिटी होती है कि आपके सारे के सारे रेजिडुअल जो हैं वो कम होते हैं। अब इसका एक और फंक्शन भी है, ठीक है। मेरे पास ये जितनी भी लाइंस हैं, अ, ए, जितने भी पॉइंट्स हैं, इसका डिस्टेंस, इसका डिस्टेंस, इसका डिस्टेंस या इसका डिस्टेंस और इसका डिस्टेंस, ये सभी को अगर मद्देनज़र रखूं तो ये कुछ का नेगेटिव में आएगा और कुछ का पॉजिटिव में आएगा। और अगर मैं इन सभी को सम करता हूं, यानी कि इनको जमा करता हूं, तो ये तो आपस में कैंसिल आउट कर देंगे एक दूसरे को। समझ रख गई बात की? मैं आपको एक मिसाल देता हूं। अगर मेरे पास पहले का आता है जी रेजिड्यू डिफरेंस दो, दूसरे का आता है तीन, तीसरे का आता है माइनस दो, चौथे का आता है माइनस एक और पांचवें का माइनस दो आ जाता है। ये मेरे पास पांच पॉइंट्स हैं, ठीक है। अगर आप गौर करें तो अगर मैं इनको जमा करूंगा दो जमा तीन तो ये पाँच हो जाएंगे, माइनस ये सारे के सारे ये भी पाँच हो गए, तो पाँच माइनस पाँच ये इक्वल टू ज़ीरो हो जाएगा। इसका मतलब है कि अगर मैं कोई कैलकुलेशन इस पे करना चाहूँ तो वो पॉसिबल नहीं है, क्योंकि ये एक दूसरे को कैंसिल आउट कर रही हैं एरर्स, जिसकी वजह से ही हमारा जो है ये लाइन जो है बेस्ट फिट बैठी है। इस वजह से हम क्या करते हैं, हम <clears throat> हर एरर का, हर रेजिड्यू का, यानी कि इसका स्क्वायर लेते हैं, हर एरर का, ठीक है, हर एरर का या रैंडम एरर का हम स्क्वायर लेते हैं, रैंडम एरर का स्क्वायर लेते हैं। स्क्वायर क्या करेगा, स्क्वायर नेगेटिव को पॉजिटिव कर देगा। अब आप देखिएगा, अगर मैं दो का स्क्वायर लूं तो ये चार है, तीन का स्क्वायर लूं तो ये नौ है, माइनस दो का लूं तो भी ये चार है, माइनस एक का लूं तो एक है, वो पॉजिटिव हो गया, ये भी चार है। तो अगर अब मैं इनको सम करूं, चार एक पाँच और चार नौ और नौ अठारह और चार बाईस, ठीक है। अब मैंने जब इनका सम लिया तो ये बाईस आया, जारी बात है, इसको हम बोलेंगे squared sum, sum of squared errors, squared errors.
ठीक हो गया। तो ये सम ऑफ स्क्वायर्ड एरर्स तो हमारे पास आ गया, but one thing we need to keep in mind, हम क्या चाह रहे हैं, हम एक, एक वैल्यू ऐसी चाह रहे हैं जो पूरी लाइन का एरर हमें शो करवाए, यानी कि इस पूरी लाइन का ओरिजिनल से कितना फ़र्क है वो शो करवाए। तो या तो हम ये कर सकते हैं कि हर एक का एरर निकालें और उसकी एवरेज ले लें, ठीक है। एवरेज कैसे आती है, एवरेज का फार्मूला आपको पता है कि सबको पहले सम करो, सम करने के बाद नंबर पे डिवाइड कर दो, ये होती है एवरेज, ठीक है। लेकिन हमें सम में प्रॉब्लम आ रही थी तो हमने क्या किया, स्क्वायर का सम ले लिया। सो हमने क्या किया, स्क्वायर्ड सम ले लिया। जब हमने स्क्वायर्ड सम लेके एन पे डिवाइड किया तो जाहिर बात है इसको भी हम क्या कह सकते हैं, स्क्वायर्ड एवरेज। तो इस स्क्वायर्ड एवरेज को जो नाम हम देते हैं वो बेसिकली एक फंक्शन होता है जिसको हम बोलते हैं मीन, मीन ऑफ स्क्वायर्ड एरर्स या mean squared error, mean squared error. इस वजह से हम एरर जो भी लेते हैं वो सारी की सारी एरर्स को हम उठाते हैं, उनका स्क्वायर क्यों लेते हैं, क्योंकि हमने सम लेना होता है मीन के अंदर, और फिर इस वजह से एंड पे जब हम मीन लेते हैं तो उसको हमने नाम दे दिया मीन स्क्वायर्ड एरर का। एट द एंड ये क्या करेगी, ये हमें एक फाइनल वैल्यू देगी जिसकी बेस पे हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हमारी जो एरर्स हैं वो कितनी की दूर आ रही हैं, ठीक है। तो इस वजह से हमें पता चल सकता है मीन स्क्वायर्ड एरर की जब हमारे पास वैल्यू आएगी, हमें पता चल सकता है कि ये जो लाइन हमने लगाई है क्या ये सारे के सारे पॉइंट्स को खुश रख पा रही है, अगर रख पा रही है तो कितना खुश रख पा रही है। अगर एरर आप यहाँ पे चेक करें मिनिमम होगी तो इसका मतलब सारे पॉइंट्स खुश हैं। अगर ये एरर से फॉर एग्जांपल बहुत ज़्यादा ज़्यादा फासले पे है तो ये मैक्सिमम ज़्यादा एरर होगी। इसका मतलब है ना तो हमने एरर को बिल्कुल ख़त्म करना है और ना ही हमने एरर को बहुत लंबा ले जाना है या ज़्यादा ले जाना है। क्यों? क्योंकि पॉइंट्स को खुश करना मकसद है, पॉइंट के अंदर से लाइन गुजारना मकसद नहीं है, वरना ये ओवर फिटिंग हो जाएगी। We don't need to do this over fitting. हमने क्या करना है, हमने मीन स्क्वायर्ड एरर को मिनिमाइज करना है। मिनिमाइज का मतलब ये नहीं कि ज़ीरो पे ले आएंगे, we need to minimize as, as much as we can do. क्यों? क्योंकि अगर आप, आपको पता है आपके पास ये रैंडम पॉइंट्स है ना जिनका लीनियर रिलेशन बन रहा है, अगर ये इन सभी पॉइंट्स को देखें तो आप एक ही लाइन गुजार सकते हैं इसमें से, ठीक है, और वो स्ट्रेट होगी। इसका मतलब जब लाइन स्ट्रेट होगी तो आप कभी भी जिग जैग ही लाइन नहीं गुजार सकते, लाइक दिस हर पॉइंट्स में से नहीं गुजार सकते, ठीक है। तो अगर स्ट्रेट लाइन होगी दैट मीन्स कि आपका एरर आएगा ही आएगा, कितना कम आएगा इट्स अप टू यू, ठीक है। इसलिए इसको हम कहते हैं मीन स्क्वायर्ड एरर। और मीन स्क्वायर्ड एरर क्या होता है, ये हमेशा आपका हेल्प, आपको हेल्प करता है कि आपकी लाइन कहाँ पे बेस्ट फिट बैठेगी, ठीक है। हमारा मकसद होता है रिग्रेशन के अंदर मीन स्क्वायर्ड एरर को मिनिमाइज करना, और जितना मिनिमाइज हो जाएगा वहाँ पे आपकी बेस्ट फिट लाइन होगी। Best fit line is equal to सारे पॉइंट खुश, सारे पॉइंट खुश। और अगर सारे पॉइंट खुश हैं इसका मतलब एक और है कि आपका मॉडल जो है वो बेस्ट ट्रेंड मॉडल है, ठीक है, मॉडल बेस्ट ट्रेंड है। समझ आ गई यहाँ तक बात की? तो मीन स्क्वायर्ड एरर की आपको समझ आ गई होगी, और इसी वजह से ग्रेडियंट डिसेंट भी इसके अंदर यूज़ होता है, जो हम लेटर ऑन हम देखेंगे भी। उसका मकसद बेसिकली मीन स्क्वायर्ड एरर को कम करना होता है, ठीक है। <coughs> ओके, अब हम क्या करते हैं, हमारे पास हमने <coughs> सॉरी हमने मीन स्क्वायर एरर देखी, ठीक है। मीन स्क्वायर्ड एरर के अलावा हमारे पास एक और मैट्रिक्स होता है जो हमें बताता है कि आपकी वैल्यूज़ कितनी दूर जा रही हैं, ठीक है। उसके लिए हम यूज़ कर सकते हैं रूट मीन स्क्वायर्ड एरर। तो रूट मीन स्क्वायर्ड एरर का फार्मूला क्या होगा, आप, आप में से कोई बता सकता है? By the way root mean squared error अगर आपने कभी पढ़ा हो, रूट मीन स्क्वायर्ड एरर। चलें मैं आपको बताता हूँ, don't worry. <clears throat> Root mean squared error क्या होगी, हम यहाँ पे इसकी डेफिनेशन पहले उठा के लाते हैं ताकि आपको सही तरीके से समझ आ सके इसकी। लेट मी सी, यहाँ पे चेक करें जी। So root mean squared error को समझने के लिए आपको समझना होगा the root mean squared error यानी कि R M S E is the square root. अब स्क्वायर रूट क्या होता है, दिस वन, ठीक है, of variance of the residuals, ठीक है। आपका जो वेरिएंस है ना रेजिडुअल्स का, उसकी आपने बात करनी है, रेजिडुअल का वेरिएंस। अब रेजिड्यूल्स कौन कौन से हैं आपको पता है, <coughs> जो रैंडम एरर्स थी आपके पास, रैंडम एरर्स, उनको हम रेजिडुअल्स बोलते हैं, यानी कि ओरिजिनल से प्रेडिक्टेड का फ़र्क। पहले हमने इनका मीन लिया था तो हमने इसको मीन स्क्वायर्ड एरर बोल दिया था। अब हमने इनके वेरिएंस को लेना है और उनका स्क्वायर रूट लेना है, यानी कि वेरिएंस ऑफ द रेजिडुअल्स, ठीक है। वेरिएंस का फॉर्मूला मैंने आपको बड़ी दफ़ा पहले स्टैटिस्टिक्स में भी करवाया, I am not going to repeat that, but I would say कि आपको पता होना चाहिए कि वेरिएंस होता क्या है बाय द वे, ठीक है। सो उसका फॉर्मूला यहाँ पे भी लिखा हुआ है, अगर आप देख सकें। सो बेसिकली आप क्या कर रहे हैं, आपने जो रेजिडुअल का फार्मूला है ना, रेजिडुअल, उनका वेरिएंस ले लेना है, सभी के वेरिएंस का आपने फिर at the end square root ले लेना है। It specifies the absolute fit of the model to the data, how close the observed data points are to the predicted values. Mathematically ऐसे लिखा जाता है इसको, आर आर एस यानी कि रूट सम ऑफ स्क्वायर्स। अगर आप देखें <coughs> सॉरी फॉर दैट, तो उसको हम डिवाइड कर लेंगे एन पे, तो आपने बेसिकली जो वेरिएंस होगा ना, ये वाला वेरिएंस, इसकी बात करनी है ऑफ द रेजिडुअल्स, ठीक है। Square root of the variance of the residuals, जितने भी आपके पास रेजिड्यूज आते हैं आपने सभी को यहाँ पे लिख लेना। फॉर एग्जांपल दो है, तीन है, चार है, माइनस तीन है, पाँच है, इन सभी का आपने वेरिएंस कैलकुलेट करना है। वेरिएंस कैलकुलेट करने के बाद आपने इसका स्क्वायर रूट ले लेना है, and this is called root mean squared error, ठीक है। तो इसको हम एवेल्यूएशन मैट्रिक्स के तौर पे यूज़ करते हैं कि कितना आपका ओरिजिनल और प्रेडिक्टेड का फ़र्क आ रहा है। This is how you can actually <coughs> check that. और हमारे पास दो टर्मिनोलॉजीज और होंगी जिसको हम यहाँ पे देखते हैं, और वो हैं जनाब कोफिशिएंट ऑफ डिटर्मिनेशन भी, एंड यहाँ पे, यहाँ पे अगर आप गौर करें तो हमारे पास एक और एवेल्यूएशन मैट्रिक्स होता है। एक हो गया R M S C, R M S E, एक मीन स्क्वायर्ड एरर भी है which is useful in some cases. तो दो मैट्रिक्स हो गए जो हमें बताते हैं कि कितनी लाइन क्लोज है टू द प्रेडिक्टेड पॉइंट्स, ठीक है ना, टू द ओरिजिनल पॉइंट्स। अब यहाँ पे कॉफिशिएंट ऑफ डिटर्मिनेशन या जिसको हम आर स्क्वायर्ड भी बोलते हैं, आर स्क्वायर्ड क्या है? ये नंबर है that explains the amount of variation that is explained और captured by the develop model, ठीक है। अब आर स्क्वायर्ड क्या कर रहा है? आर स्क्वायर्ड हमें ये बता रहा है कि अगर आपका मॉडल, ये वाला आपका मॉडल है, तो इसने कितनी डाइवर्सिटी या वेरिएंस कैप्चर्ड किया है। वेरिएंस क्या होता है कि ये जितना भी diversity from each point to another point कितना कैप्चर किया है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं वेरिएंस को कुछ इस तरीके से ड्रॉ करूं, तो आपका जो जनरल मॉडल है ये कितने परसेंट आपकी फैलाव को भी यहाँ पे कैप्चर कर रहा है या एक्सप्लेन कर रहा है, इस चीज़ को हम बोलते हैं R squared. Like for example R squared is the number, एक नंबर होगा that explains the amount of variation that is explained और captured by the develop model. जो आपने ट्रेन कर लिया मॉडल वो कितना वेरिएंस कैप्चर कर रहा है। तो इसका मतलब आर स्क्वायर्ड हमारे पास तीसरी एक एवेल्युएशन मैट्रिक हो गया, या हमारे पास एक ऐसा पैमाना हो गया जिसके थ्रू हम linear regression को माप सकते हैं, ठीक है। And it always ranges from zero to one. चलो इसका भी आपको पता चल गया कि ज़ीरो से वन के दरमियान होगी इसकी value. Overall the higher of the R squared value the better the model is. इसका मतलब है कि अगर वन के करीब करीब वैल्यू होगी तो बहुत अच्छा मॉडल है आपका, ज़ीरो के करीब होगी तो बस ठीक ही है मॉडल। समझ आ गई बात की? और मैथमेटिकली इसको ऐसे रिप्रेजेंट किया जाता है one minus R S S minus T S S. R R S क्या है? रेजिडुअल सम ऑफ स्क्वायर्स, ठीक है, रेजिडुअल सम ऑफ स्क्वायर्स। हम क्या करते हैं, ये sum of squared of the residuals of each data point है। जो हमने सम किया था ना सारी की सारी एरर्स को, यानी कि एरर वन, एरर टू, एरर थ्री, एरर फोर, सभी को जब हमने जमा कर लिया, ये उसको हम बोलते हैं residual sum of squares. R S S वो चीज़ है जो हमने ऊपर मीन स्क्वायर्ड एरर के अंदर भी जमा किया था। फिर हमारे पास टी एस एस आता है। टी एस एस क्या है? Total sum of squares is defined as the sum of errors of the data points from the mean to the response variable, ठीक है, ये मीन से ऑनवर्ड होगा। बाय द वे ये मैथमेटिकल नोटेशंस हैं, आ, पुराने दौर के अंदर तो इसे मैथमेटिकली आप खुद से ड्रॉ करते थे, बट आर स्क्वायर्ड का जो फॉर्मूला है ये आपको याद करने की तो ज़रूरत है कि इसमें रूट, या sorry residual sum of squares जो है वो आपके सामने आएगा, प्लस आपके पास जो टोटल सम ऑफ स्क्वायर्स आएगा, इनको जब आप डिवाइड करेंगे, वन में से माइनस करेंगे तो आर स्क्वायर की वैल्यू आएगी, ठीक है। आर स्क्वायर की वैल्यू वन के जितनी करीब होगी उतनी अच्छी, जितनी कम होगी उतनी बुरी। सो एट द एंड अगर आपको मैं एग्जांपल दिखाऊं, यहाँ पे अगर लाइन के ऊपर सारे पॉइंट आ रहे हैं तो इसका मतलब आर स्क्वायर वन है, which is nearly impossible in our cases. Real life में ऐसे नहीं होता, but this is an example कि अगर सारे के सारे पॉइंट्स बहुत ज़्यादा क्लोज होंगे, यानी कि लाइन के ऊपर आ गया, एरर तो हुई कोई नहीं ना, प्रिडिक्टेड भी यहीं पे है, ओरिजिनल भी यहीं पे है, तो ये हमारे पास वन की वैल्यू दे रहा है आर स्क्वायर की। अगर ये पॉइंट कुछ इस तरीके से स्कैटर्ड होंगे तो ये हमें पॉइंट फाइव की वैल्यू दे रहा है, which is not very good but not very bad as well. यहाँ पे ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव की है, विच इज़ शोइंग कि आपके डेटा पॉइंट की एरर बहुत ज़्यादा है, ठीक है। सो हमारे पास तीन मैट्रिक्स हैं जो आपके machine learning एल्गोरिथम को बताते हैं कि कितना अच्छा है, root mean squared error, mean squared error and R squared score. तो ये हमारे पास तीन एवेल्यूएशन मैट्रिक्स हैं। दो लोग इसको समझते हैं, आर एम एस सी को, और जो हमारे पास, अ, आर स्क्वायर है इसको ज़्यादा अहमियत दी जाती है डिफरेंट linear regression के मॉडल के अंदर, लेकिन हम इन तीनों को देखेंगे। तो हमारे पास जो चीज़ें इंपॉर्टेंट हुई, पहली चीज़ ये है कि जब भी आपने simple linear regression को लगाना है या linear regression को लगाना है। मैं simple linear regression की बात इस वजह से कर रहा हूँ क्योंकि हमें पता होना चाहिए कि linear regression में सबसे पहले सिंपल है। पहली चीज़ इसमें यह है <clears throat> कि लीनियर रिलेशन होना ज़रूरी है। अजम्पशंस की बात हो रही है ये, इसको मैं यहाँ पे लिख देता हूँ assumptions. Number one, linearity of residuals होना ज़रूरी है। नंबर टू इज लीनियरिटी के बाद इंडिपेंडेंस ऑफ रेजिड्यूल्स, इंडिपेंडेंस कि वो एक दूसरे पे डिपेंड ना कर रहे हों, डिपेंडेंस ऑफ रेजिड्यूल्स, रेजिड्यूल्स, ठीक है। और इसके बाद आपके पास जो रेजिड्यूल्स हैं उनकी नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन होनी चाहिए, नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ जो आपके रेजिड्यूल्स हैं। रेजिड्यूल्स क्या हैं? सम, अ, रेजिड्यूल्स हैं आपके जनाब जो ओरिजिनल से प्रेडिक्टेड का फ़र्क है, ठीक है। ओरिजिनल जो है वो पॉइंट्स हैं, लाइन जो है वो प्रेडिक्टेड है, वो नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड होने चाहिए, ठीक है। <coughs> और यही चीज़ है जो हमें तीन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो मैंने आपको बताया, अगर ये होंगे तो आप simple linear regression लगा सकते हैं, अदरवाइज़ नहीं। इवन दो linear regression भी लगा सकते हैं, अदरवाइज़ नहीं। simple linear regression क्या होगी? जिसके अंदर सिर्फ एक एक्स हो और एक ही वाई हो, ठीक है। एक्स जो है आपका इंडिपेंडेंट हो और वाई आपका डिपेंडेंट हो, ठीक है, तब ही आपके पास simple linear regression लगेगी। इन अदर से कि अगर आपके पास एक इंडिपेंडेंट एक डिपेंडेंट वेरिएबल है और ये तीन प्रॉपर्टीज़ हैं उनकी, तो आप simple linear regression लगा सकते हैं। अब अगर आपके पास एक्स ज़्यादा हो जाते हैं, यानी कि one x, two x, three x, four x, five x, like this, x one, x two, x three, तीन या तीन से ज़्यादा, चार या चार से ज़्यादा, तो हम इसको मल्टी linear regression बोलेंगे, मल्टी linear regression, यानी कि एक से ज़्यादा जब एक्स हो जाएंगे तो ये मल्टी linear regression हो जाएगी, ठीक है। And this is how you can actually define कि आप linear regression के अंदर किस तरीके से काम करते हैं। I know, uh, sometimes इसको समझना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, इस वजह से हम अब देखते हैं कि हमारे पास कौन से ऐसे पॉइंट्स हैं जो हमें बताते हैं कि simple linear regression किस तरीके से हम लगाएंगे, और इसकी एग्जांपल भी देखते हैं हमारी नोटबुक के अंदर, तो आपको और भी क्लियर हो जाएगा। और sometimes it takes time to understand, लेकिन for now we will see कि ये किस तरीके से काम करती है। तो मैं अपनी नोटबुक के ऊपर आपको लेके जाता हूँ and then we will see how we can actually implement these things in our data. तो जनाब ये आपके सामने नोटबुक ओपन हो गई है, ठीक है। अब यहाँ पे हम सेव्ड मॉडल तो कल वाला काम था, machine learning के अंदर सेवन पे मैं यहाँ पे स-, अ, Zero eight underscore linear regression इसके ऊपर आते हैं dot I P Y N B. ये हमारी नोटबुक ओपन हो गई है। अब इस नोटबुक के अंदर हम अपना काम करेंगे। लेट मी सी कि ये हमारे पास किस तरीके से चलती है नोटबुक। यहाँ से कर्नल साहब सेलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ पे हम लिखते हैं जनाब linear regression, linear regression markdown में से ले जाते हैं। और आपको पता है कि मैं कुछ इस तरीके से जो है वो डिफ़ाइन कर लेता हूँ चीज़ों को। गिटहब को पायलट ही मुझे डिफ़ाइन करके बेसिकली ये दे देगी ताकि मेरे पास ये चीज़ें समझ आ जाएँ। So linear regression is a supervised machine learning algorithm where the predicted output is continuous, ठीक है, पहली बात तो ये, and constant and has a constant slope, यानी कि आप किसी भी जगह पे चले जाएं तो उसकी स्लोप जो है वो कांस्टेंट ही रहेगी, लाइक दिस, जब आपके पास एक लाइन आ जाएगी। It's used to predict values within a continuous range. Obviously, for example, sales, price, rather than trying to classify them into categories, there are two main types. कौन-कौन सी मेन टाइप्स है वो देख लेते हैं। हमारे पास simple linear regression है, only one independent variable, more than one independent variable होंगे तो हमारे पास multi linear regression होगी, ठीक है। Let's do the mul-, uh, simple linear regression first और उसको देखते हैं कि किस तरीके से हम इसको परफॉर्म कर पाते हैं on our any kind of data set. Then हम देखेंगे <clears throat> कि how we can actually work on, uh, this thing. Just a minute. हमारे पास यहाँ पे फॉर एग्जांपल इंपोर्ट लाइब्रेरीज करते हैं। सबसे पहले हमने करनी है import pandas as pd, import numpy as np, import matplotlib dot pyplot as plt and then import seaborn as sns, ठीक है। और हमने from sklearn dot यहाँ पे, आ, जो प्री प्रोसेसिंग है इंपोर्ट स्टैंडर्ड स्केलर कर लेते हैं और इनकोडिंग करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने एक ही डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट वेरिएबल को लेके जाना है। From sklearn dot sklearn dot linear models, linear model के थ्रू हमने लॉजिस्टिक रिग्रेशन नहीं लेनी, linear regression लेनी है, linear regression सिंपली। तो ये हमने ले ली यहाँ पे लीनियर रिग्रेशंस वगैरह। अब हमने क्या करना है, क्योंकि हमने एवेल्युएट भी करना है मॉडल को, तो हम यहीं पे उसको वो भी चेक कर लेते हैं। तो हम ट्रेन टेस्ट स्प्लिट भी यहाँ पे लेके आएंगे और हम एवेल्यूएशन मैट्रिक्स भी लेके आएंगे। मीन स्क्वेयर्ड एरर हो गया, रूट मीन स्क्वेयर्ड एरर तो हम खुद ही ले लेंगे, और आर स्क्वेयर स्कोर है। तीन हमारे पास मेन होते हैं मैट्रिक्स, मैंने तीनों आपको बताया। मीन स्क्वेयर्ड एरर है, रूट मीन स्क्वेयर्ड एरर है एंड आर स्क्वेयर स्कोर है। तो मैं ये दो को ले आता हूँ, रूट को मैं आपको बताता हूँ कैसे आपने लेना है, ठीक है। ये लाइब्रेरीज इंपोर्ट करने के बाद हम डेटा लेके आते हैं, load the data, data tips from S N S. तो एस एन एस से मैं टिप्स का डेटा लेके आता हूँ ताकि हमारे पास जो है वो टिप्स का डेटा जो है वो कुछ इस तरीके से आ जाएगा, because we already know this data set very much. तो हमारे पास टोटल बिल है और टिप है, ये दो चीज़ें हैं। तो मैं यहाँ पे सबसे पहले एस एन एस डॉट, अ, यहाँ पे बनाता हूँ स्कैटर प्लॉट। स्कैटर प्लॉट बनाते हैं हम टोटल बिल का और टिप का। तो ये हम, हमारे पास कुछ इस तरीके से मॉडल बनता है which is kind of linear. अगर आप चेक करें तो यहाँ पे इसका एक लीनियर ट्रेंड नज़र आ रहा है। ऑब्वियसली यहाँ पे थोड़ी सी एरर ज़्यादा होंगी, but it's starting from here, और इस तरीके से लीनियरली इसका ट्रेंड जो है हमारे पास, अ, जो है वो आ रहा है। अब हम क्या करते हैं, <clears throat> टोटल बिल और टिप के ऊपर अपना जो है वो मॉडल को लगाते हैं। लेकिन अगर आप गौर करें तो हमने प्री प्रोसेसिंग और इतने कुछ भी करना है, बट मैं प्री प्रोसेसिंग का स्टेप यहाँ पे, अ, जो है वो स्किप करूँगा। आम, मैं आपको ट्रेन टेस्ट स्प्लिट करवा के डायरेक्टली जो है वो मैट्रिक्स के ऊपर ले जाऊँगा, ठीक है। उसकी रीज़न क्या है मैं अभी आपको बताता हूँ। तो हमने एक्स और वाई अपने सेपरेट करने हैं, ठीक है। पहले तो split the data into X and Y. तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले एक्स जो है हमारा टोटल बिल है तो डबल डायमेंशन में आ जाएगा, वाई हमारी टिप है तो वो इस तरीके से आ जाएगा, ठीक है। तो हमने एक्स और वाई ले लिया। अब हमने क्या करना है, split the data into train test split, ठीक है। तो सिंपली आपको ये एक ही दफ़ा कोड अगर आप लिख लेते हैं तो आप बार बार इसको कॉपी कर सकते हैं। तो मैंने एटी ट्वेंटी की रेशो पे अपना डेटा जो है उसे स्प्लिट कर लिया, एक्स और वाई। अब हम क्या करेंगे, कॉल द मॉडल। तो यहाँ पे हम linear regression को मॉडल बोल देंगे, linear regression आ गया। अब हम अगले स्टेप में करेंगे ट्रेन द मॉडल। तो मॉडल डॉट फिट यहाँ पे कमांड लगेगी और एक्स ट्रेन और वाई ट्रेन को हमने लगा लिया, linear regression मॉडल ट्रेन हो गया। Now we can actually predict something if you want to do, लेकिन, uh, से फॉर एग्जांपल हम यहाँ पे प्रिडिक्ट करते हैं चीज़ों को, उसके लिए हम वाई प्रिडिक्ट ले सकते हैं, ठीक है, क्योंकि हमारे पास एक्स टेस्ट जो है उसकी बेस पे हम वाई प्रिडिक्ट को यहाँ पे ले आते हैं। रीज़न क्या है, क्योंकि हम, हमने अब मॉडल के अवेल्युएट करना है, ठीक है। एक और चीज़, हम मॉडल का इंटरसेप्ट और स्लोप जो है यहीं से निकाल सकते हैं। से for example take out model intercept and slope, make an equation out of it. So उसका बेहतरीन तरीका यह है कि मॉडल का इंटरसेप्ट आप यहाँ पे प्रिंट करें, मॉडल का कॉफिशेंट भी आप जिसको हम स्लोप बोलते हैं वो आप प्रिंट कर सकते हैं, और आप इसको इस तरीके से एक इक्वेशन के अंदर जो है वो लेके आ सकते हैं लाइक दिस, ठीक है। सो ये आपकी जनाब इक्वेशन है, ये आपका है जनाब intercept point nine two eight five zero eight eight something something something. ये है जी आपका कॉफिशेंट। कॉफिशेंट क्या होता है आपको भी पता है, जो चीज़ एक्स के साथ आती है। ओरिजिनली हम इसको स्लोप बोलते हैं लेकिन ये कॉफिशेंट भी कहलाता है। तो हमारे पास ये दो कांस्टेंट आ गए, एक ये एक ये, और तीसरी चीज़ हमारे पास एक्स है जो वेरिएबल है। इसका मतलब है कि जब भी हम, जब भी हम यहाँ पे इस इक्वेशन को देखते हैं तो हमें पता लगता है कि हमने सिर्फ एक्स की वैल्यू देनी है, तो उसके साथ ये वाली कैलकुलेशन होनी है, ये मल्टीप्लाई होगा, ये जमा होगा और वाई आ जाएगा सिंपली। तो ये हमारा मॉडल है, बेसिकली ये इक्वेशन हमारा मॉडल है, और जहाँ पे पॉइंट नाइन टू फिट हो रहा है ये बेस्ट फिट लाइन है इस डेटा की, जो हमने डेटा इसको प्रोवाइड किया है उस डेटा की बेस पे ये बेस्ट फिट लाइन हमें क्या दे रहा है, ये वाला हमारे पास जो इंटरसेप्ट है ये हमारे पास इसकी स्लोप आ गई, ठीक है। सो हमने ये इक्वेशन इससे बना ली, simple, very simple is that. अब जैसे ही आप मॉडल डॉट प्रिडिक्ट करते हैं और यहाँ पे कोई वैल्यू देते हैं, जैसे मैंने एक्स टेस्ट की वैल्यू दी विच इज़ लाइक दिस, ये वाली टोटल बिल की मैंने वैल्यूज़ दी हैं एक्स टेस्ट की जो मैंने रख ली थी बीस परसेंट, जैसे मैंने ये वाली वैल्यू दी है, अब अगर आप गौर करें ये सारी की सारी वैल्यू को एज ए कॉलम मैंने दिया है यहाँ पे एक्स के अंदर, तो यहाँ पे एक्स टेस्ट की बेस पे मैंने एज ए कॉलम इसे पकड़ा, पकड़ा दिया कि ये पकड़ो जी डेटा सारा, इनको प्रेडिक्ट करो। उसने वाई प्रेडिक्ट में वो डेटा दे दिया, ठीक है, यानी कि वाई अंडरस्कोर प्रेडिक्ट अगर देखें तो ये उसने प्रेडिक्ट किया, पहले की बेस पे ये वाली, दूसरे की बेस पे ये वाली, तीसरे की बेस पे ये वाली टिप उसने प्रेडिक्ट कर दी, ठीक है। सो हम इसको एक और तरीके से भी देख सकते हैं कि कितनी एरर के चांसेस हैं। तो हम क्या करते हैं, एवेलुएट द मॉडल। अब एवेलुएट करते हैं मॉडल को, कैसे करना है, हम सबसे पहले मीन स्क्वायर्ड एरर को लेके आते हैं और मीन स्क्वायर्ड एरर को इस तरीके से हम कैलकुलेट करते हैं। ये जो है फंक्शन हमने पहले कॉल किया है स्टार्ट में, यहाँ पे mean squared error and root R square score. तो अगर आप गौर करें यहाँ पे मीन स्क्वायर्ड एरर आ गया। अब मैं चाहता हूँ यहाँ पे मेरे पास आर स्क्वायर स्कोर आए, इसके अलावा रूट मीन स्क्वायर एरर भी मैं लेना चाहता हूँ तो वो यहाँ पे आ जाएगा। फॉर एग्जाम्पल प्रिंट <clears throat> इसके अंदर मैं लिखूंगा आर एम एस सी, तो वो मुझे क्या देगा, अब आप गौर कीजिएगा। आप नमपाई को यूज़ करके स्क्वायर रूट लेंगे मीन स्क्वायर्ड एरर का सिंपली, तो ये आपका रूट मीन स्क्वायर्ड एरर होगा, ठीक है। तो सिंपल आपने ये तीन मैट्रिसेस यहाँ पे प्रिंट कर दिया। मैं इनको रन करता हूँ। अब अगर आप गौर करें जनाब तो हमारे पास तीन वैल्यूज़ आ गई हैं। मीन स्क्वायर्ड एरर की 1.23 है। आर स्क्वायर स्कोर हमें बता रहा है कि कितना अच्छा मॉडल आपका जनरलाइज है, विच इज़ 4.41। 1 के करीब भी नहीं है, 1 से दूर भी नहीं है, तकरीबन 50-50 है। रूट मीन स्क्वायर्ड एरर आपको क्या बता रही है कि आपके रेजिड्यूल्स कितनी वैल्यू पे दूर हैं, ठीक है। And this is how you can actually have an idea कि आपका मॉडल कितना अच्छा परफॉर्म कर रहा है। हमारा मकसद हमेशा ये होता है कि मीन स्क्वायर्ड एरर या रूट मीन स्क्वायर्ड एरर को बहुत कम लेके आना, जितना कम हो सके हम उसको लेके आते हैं। जितनी एरर ज़्यादा होगी उतना आर स्क्वायर भी कम होता जाएगा। रीज़न ये है कि जितने पॉइंट्स फैलते जाएंगे, यानी कि जितने पॉइंट्स लाइन से दूर होंगे उतनी एरर ज़्यादा होगी, जितने पॉइंट्स लाइन के पास होंगे उतनी एरर कम होगी। ऑन दी अदर साइड आपके पास जो आर स्क्वायर स्कोर है वो भी 1 के पास पास होगा। इसको देखने का एक और तरीका भी है, we can actually plot the data. So यहाँ पे plot the model original versus predicted भी कर सकते हैं या डेटा को भी आप प्लॉट कर सकते हैं। वी विल सी कि हमारे पास किस तरीके से एक्स टेस्ट और वाई टेस्ट प्लॉट होता है और इसका स्कैटर प्लॉट हम ड्रा कर सकते हैं और हम उसके ऊपर ही दूसरी लाइन को भी प्रेडिक्ट कर सकते हैं। And then we can actually show the plot using P L T. यहाँ पे चेक करें, ये था जी हमारा X test and Y test जो है, ये पॉइंट्स शो हो रहे हैं आपको, ठीक है। ये जो पॉइंट्स हैं ये ओरिजिनल डेटा के हैं। जो मॉडल है हमारे पास वो ये वाली लाइन है जो रेड कलर की है, ठीक है। ये बेस्ट फिटेड लाइन है। अगर आप गौर करें तो ये जब नीचे को क्रॉस करती है तो हमारे पास इंटरसेप्ट की वैल्यू आ जाती है विच इज़ 0.92। तो ये 0.92 पे यहाँ पे आके क्रॉस करेगी, ठीक है, यहाँ पे, और इसकी स्लोप जो है ऑटोमेटिकली, जिसको हम कोफिशिएंट ऑफ एक्स कहते हैं, यानी कि एक्स से कितना ऊपर को उठी हुई है चीज़, ठीक है, उसको हम बोलते हैं यहाँ पे कोफिशिएंट ऑफ एक्स या स्लोप। अगर वो बिल्कुल फ्लैट होती तो एक्स की वैल्यू वहाँ पे ज़ीरो होती, ठीक है, क्योंकि वो उठी हुई है वैल्यू तो उसकी वजह से हमारे पास स्लोप की वैल्यू यहाँ पे अच्छी खासी आ रही है। तो ये स्लोप क्या है? स्लोप बेसिकली वो जो होती है ना स्लाइड्स डिफरेंट आपके पार्क्स के अंदर, तो ये वही स्लोप है। तो अब अगर आप गौर करें तो ओरिजिनल जो है ये पीछे डेटा है, ये इसका एक लाइन है जो इसमें से शो कर रही है, ठीक है। अब आप खुद सोचें अगर ये इसमें से आउटलायर्स रिमूव कर दिए जाएं <coughs> तो ये बेस्ट फिटेड लाइन नहीं हो जाएगी, आप देख सकते हैं ना। सो समटाइम्स आपको जब डेटा प्री प्रोसेस करते हैं तो आपकी ये वाली लाइन जो है डिफरेंट तरीके से आपको नज़र आती है। मिसाल के तौर पे अगर मैं यहाँ पे डेटा को स्केल करके लेके आऊँ, से फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे अगर डेटा को स्केल करूँ, से टोटल बिल को अगर हम स्केल कर लें, देन हम देखते हैं कि क्या इम्पैक्ट पड़ता है। जस्ट अ मिनट, मैं यहाँ पे Scaler is equal to, तो यहाँ पे स्टैंडर्ड स्केलर ले आते हैं और यहाँ पे हम स्केलर को लगा देते हैं एक्स के ऊपर ही। तो मैं दोबारा से सबको रन करता हूँ, लेट्स सी हमारे पास किस तरीके से जो है वो मॉडल जो है वो आता है। I will rerun everything. Check करें जी, अब आप चेक करें आपके पास स्केल करने के बाद, क्योंकि स्टैंडर्ड स्केलर यूज़ किया, माइनस में भी वैल्यूज़ आई हैं और प्लस में भी आई हैं। And now you can have a look कि आपके पास ये वाली वैल्यू आर स्क्वायर की पॉइंट फोर फोर से पॉइंट फोर सिक्स हो गई है, ठीक है। और अगर आप गौर करें आपकी इंटरसेप्ट की वैल्यू 2.99 हो गई है जो पॉइंट नाइन टू थी, और ये वाली पॉइंट नाइन टू हो गई है जो आपकी कॉफिशेंट की वैल्यू थी। तो स्केलर ने मॉडल को भी एडजस्ट किया है, ठीक है। That's how you can actually have an idea कि प्री प्रोसेसिंग का कितना रोल है। आप गौर करें यहाँ पे जो पॉइंट स्कैटर स्कैटर थे वो तकरीबन पास पास हो गए हैं। तो ये एक स्केलर का काम है। अगर आपको ये वाला स्केलर नहीं पसंद तो आप मिन मैक्स स्केलर यहाँ पे यूज़ कर लें। मैं यहाँ पे मिन मैक्स स्केलर भी ले आता हूँ, मिन मैक्स स्केलर, मैं इसको रन करता हूँ। और जो हमने स्टैंडर्ड स्केलर यूज़ किया इसकी बजाय अगर हम मिन मैक्स स्केलर्स यूज़ करें, अगर मैं यहाँ पे मिन मैक्स स्केलर यूज़ करूँ, इसको रन करता हूँ, बल्कि मैं सभी को रन करता हूँ, then you will see a change. यहाँ पे चेक करें, अब मैंने मिन मैक्स स्केलर यूज़ किया है ना, तो आपके ज़्यादा पॉइंट्स यहाँ पे हैं, लेकिन ये दो तीन पॉइंट्स अभी भी दूर हैं। रीज़न क्या है कि डेटा का मैग्नीट्यूड वैसा ही है, but there is something wrong with these data set, जो लास्ट पे ज़्यादा फैमिली वाले लोग हैं या ज़्यादा बिल वाले लोग हैं। But we will have an idea. यहाँ पे मीन स्क्वायर्ड एरर आपकी 1.16 है, बट आर स्क्वायर आपका 0.5 पे पहुँच चुका है मिन मैक्स स्केलर को यूज़ करने से, और आर एम एस सी भी 1.07 हो गई है। इसका मतलब स्केलर्स हेल्प अ लॉट। लेकिन अगर आप आउटलायर्स भी रिमूव कर देते हैं, से फॉर एग्जांपल लास्ट वाले दो पॉइंट्स जो हैं आप इसे रिमूव कर देते हैं, then it this model will go into more accurate way, ठीक है। तो आपका मॉडल और भी एक्यूरेट हो जाएगा। And this is how you can play with this notebook. आपसे मेरी रिक्वेस्ट ये है कि आपने इसी डेटा सेट पे अपने डेटा को प्री प्रोसेस करके आगे चलना है, and then you have to show कि आपके पास जो simple linear regression है वो कौन-कौन सी आउटपुट जो है वो आपको दे रही है, ठीक है। एट द एंड आपने ये जो आपके पास तीन वैल्यूज़ हैं इन्हें इंटरप्रेट भी करना है, ठीक है। खुद से इंटरप्रेट करना है कि ये क्या शो कर रही हैं तीन की तीन value. And this is how you can actually draw a simple linear regression. Hopefully आपको समझ आ गई होगी कि simple linear regression किस तरीके से काम करती है।
राइट, सो <clears throat> ये तो डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन थी, हमने शुरू से एंड तक देखा linear regression को और simple linear regression को। मल्टी linear regression बहुत आसान है, मैं यहीं पे आपको बता के आगे चलूँगा। आपने क्या करना है, यहाँ पे आपने देखा है कि हमने सिंपली टोटल बिल और टिप यानी कि इन दोनों चीज़ों को ही यहाँ पे प्लॉट किया है। मल्टी linear regression में आपके पास दो वेरिएबल होंगे जो इंडिपेंडेंट होंगे, यानी पे आप, आप यहाँ पे दो वेरिएबल डाल सकते हैं। अब अगर आप गौर करें यहाँ पे हमारे पास टोटल बिल एंड टिप था कॉन्टिन्यूस में, तो हम कोई और डेटा ले लेते हैं जहाँ पे मल्टी linear regression को हम लगा सकें। So we can actually have an idea कि मल्टी linear regression क्या होगी। आपने क्या करना है, सिंपली कुछ नहीं जाना आपका, एक्स के अंदर कोमा डाल के ना अगले वेरिएबल को ऐड कर देना, that's it, multi linear regression होगी। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे मैं साइज़ रखता हूँ, जो integer value I know that, but अगर आप इसको रन करेंगे तो ये मल्टी linear regression हो जाएगा, simply nothing more than that. ये आपका मल्टी linear regression हो जाएगा, यानी कि आप कॉन्टिन्यूस वैल्यू को यहाँ पे ऐड करें और वो मल्टी linear regression के अंदर चेंज हो जाएगा। सो मल्टी linear regression कोई इतना मुश्किल काम नहीं है, आपका सिर्फ यही होता है उसमें कि आपने दो वेरिएबल्स, दो इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स को लेके आना होता है, यानी कि एक्स के अंदर एक और वेरिएबल आपने डाल देना है, दैट्स इट। सो अब आपने क्या करना है, इस नोटबुक को अच्छे से देखना है, समझना है, परखना है और इन चीज़ों को प्रैक्टिस करना है बार बार, ताकि आपको मैट्रिक्स की समझ आ जाए, linear regression की समझ आ जाए और आपके पास एक नॉलेज बेस आ जाए कि किस तरीके से चीज़ें प्रिडिक्ट होती हैं मॉडल की बेस पे। Last but not the least, अभी जो मैं आपको एक छोटी सी लुक देने लगा हूँ कि मॉडल कैसे प्रिडिक्ट करता है एक अननोन वैल्यू को और AI को कैसे पता चल जाता है कि हम किसी चीज़ के बारे में क्यों देख रहे हैं और कैसे देख रहे हैं और किस तरीके से हमें उसने आंसर देना है। Let me show you in this short explanation. So हमारे पास जो डेटा था ना, हमने उस डेटा से एक लाइन ड्रॉ की, ये वाली इस तरीके से लाइन ड्रॉ की, ठीक है। ये लाइन कोई भी इंटरसेप्ट हो, इसका कोई भी स्लोप हो, we don't need to care now, ठीक है। जब ये लाइन आ गई है ना, इस लाइन की बेस पे आप किसी भी अननोन वैल्यू को प्रेडिक्ट कर सकते हैं। से फॉर एग्जांपल मैं चाहता हूँ कि मैं एक दो तीन चार पाँच छः, जहाँ पे मेरे पास एक्स की वैल्यू पाँच है ना, उसके अगेंस्ट मुझे वाई की पता चल जाए। यही मकसद है ना Machine Learning का। तो आप क्या करते हैं, ये पाँच से ऊपर को लाइन खींचते हैं और जहाँ पे ये टकराती है इस एक लाइन से, आप वहाँ से इस साइड पे एक लाइन खींच देते हैं। ये जो y की वैल्यू है, ये मॉडल हमें ये बताता है कि यहाँ पे फॉर एग्जांपल अगर ग्यारह है y की वैल्यू, तो ये ग्यारह जो है जब जब पाँच y होगा वहाँ वहाँ पाँच x होगा वहाँ वहाँ पे ग्यारह होगा y, ठीक है। तो Machine Learning हमें यही बताती है कि ये जो मॉडल हमारे पास है, आप हमें x की वैल्यू दो, यानी कि इनपुट दो, इनपुट मुझे पकड़ाओ, मैं तुम्हें आउटपुट देती हूँ, ठीक है। इसी बेस पे सारे के सारे रिग्रेशन की प्रॉब्लम्स जो हैं वो अकर करती हैं। होपफुली आपको अब समझ आ गया कि इनपुट वैल्यू आपने देनी है, अननोन की बेस पे उसने आपको आउटपुट दे देनी है, ठीक है। आपने पहले मॉडल ट्रेन किया, ट्रेनिंग में क्या हुआ, ये एक लाइन उसने खींच ली, जनरलाइज्ड लाइन इसको बोलते हैं, जो सभी को खुश रखती है, सभी इर्द गिर्द वाले पॉइंट को। अब आपके पास जो प्रेडिक्शन आई है वो वाई की आई है, यानी कि ये वाली, ठीक है। आपने एक्स दिया था, सो डेटा की बेस पे जितने आपके पास एक्स होंगे आप उसकी बेस पे फिर वाई को प्रेडिक्ट कर सकते हैं। यानी कि मॉडल हमें क्या देता है इन शॉर्ट, जब आपके पास एक लाइन आ जाए, कभी-कभी ये एक प्लेन होगा, कभी-कभी कोई और चीज़ें होंगी, वी विल सी दैट, तो आप एक वैल्यू देंगे तो आपको ये दूसरी प्रेडिक्ट करके दे देगा। यही Machine Learning है, यही प्रेडिक्शन ऑफ, uh, Machine Learning है, यानी कि Machine Learning के बेस पे आप डेटा ड्रिवन प्रेडिक्शंस कैसे करते हैं, this is how you do that. यहाँ पे हमारा लेक्चर जो है इसे हम ख़त्म करते हैं। होपफुली आपको समझ आ गई होगी कि simple linear regression, linear regression और इन सभी चीज़ों में क्या फ़र्क है। और इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगा इनको और भी डिटेल में जो हमारे चैप्टर्स लिखे जा रहे हैं साथ साथ एज ए बुक की फॉर्म के अंदर Machine Learning की बुक इंशाल्लाह हमारी आ जाएगी बहुत जल्द, वो भी उसके ऊपर मैं मेहनत कर रहा हूँ, तो इनको और भी डिटेल में लिखूंगा, क्योंकि रीज़न ये है कि सारी की सारी linear regression को मैं एक लेक्चर में नहीं समा सकता, नियरली इम्पॉसिबल, क्योंकि there are many things, small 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 short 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 mathematical formula जो मैं यहाँ पे आपको दिखाए तो हैं, बट इन डिटेल उनको ड्राइव करने में टाइम लगता है। बट इंशाल्लाह जो हमारी बुक आ रही है उसके अंदर मैं डिटेल में लिखूंगा। आपके लिए जो ज़रूरी काम था वो ये था कि आपने किस तरीके से simple linear regression को python के अंदर अप्लाई करना है, और आपको पता होना चाहिए कि ये जो मैट्रिक्स हैं इनका मकसद क्या है, ट्रेन टेस्ट स्प्लिट का क्या मकसद है, और जब हम ये एक इक्वेशन बनाते हैं, ये इक्वेशन बेसिकली एक मॉडल है, और एट द एंड हम जब प्रिडिक्ट करते हैं तो प्रिडिक्शन किस बेस पे आ रही है। अब अगर आप गौर करें यहाँ पे हमारे पास सारा मॉडल आ गया, हमने एक्स टेस्ट यानी कि पूरे के पूरे एक्स टेस्ट को यहाँ पे प्रिडिक्ट किया। इन अदर वर्ड्स आप यहीं पे अगर मॉडल डॉट प्रिडिक्ट करेंगे ना, मॉडल डॉट प्रिडिक्ट, आप किसी भी एक वैल्यू की बेस पे भी कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल जो मैंने आपको बताई पाँच अगर किसी का टोटल बिल बनता है वो टिप कितनी देगा, so this can actually tell you, क्योंकि मैंने स्केलर लगाया इस वजह से ये वैल्यू मेरे पास बहुत हाई आ रही है। But on the other side this is how you can actually do the thing. मैं इन दोनों को करता हूँ comment out and now I can show you कि हमारे पास मॉडल जो है वो कैसे प्रेडिक्शन देता है। मैं सबको रन करता हूँ and now you can have an idea. पाँच यहाँ पे अगर मेरे पास टोटल बिल बना है तो वन पॉइंट फोर टू मेरा जो है वो <coughs> सॉरी फॉर दैट, मेरे पास वन पॉइंट फोर टू वैल्यूज़ जो हैं वो मेरे पास बेसिकली आएगी फॉर टिप। सो इंडिपेंडेंट और डिपेंडेंट वेरिएबल का मतलब यह है कि जब आपने एक को स्केल करना है दूसरे को भी स्केल कीजिएगा, ये ना हो कि आप एक को स्केल करके बैठे हैं जिसका बिल दो, दो डॉलर बनना है वो पाँच डॉलर पे टिप दे रहा है। So you need to make that relationship in in your head in an easy way. So यहाँ पे आपको समझ आ गई होगी linear regression क्या होती है, simple linear regression क्या है, मल्टी linear regression क्या है, हम डेटा की बेस्ट फिट लाइन कैसे बनाते हैं, मॉडल होता क्या है, कोफिशिएंट क्या होता है, इंटरसेप्ट क्या होता है या स्लोप क्या होती है। फिर हमने देखा कि वैल्यूएशन ऑफ मैट्रिक्स क्या होते हैं, वैल्यूएशन ऑफ मॉडल कैसे की जाती है, आर स्क्वायर क्या होता है, आर एम एस सी क्या होता है, मीन स्क्वायर एरर क्या होता है, और ये हमें बताते हैं कि हमारा मॉडल कैसा है। यहाँ पे इस लेक्चर को हम रोकते हैं। होपफुली आपको ये लेक्चर समझ आया होगा। अगर आपको लगता है कि आपको कुछ और भी सीखना है इससे रिलेटेड तो please write down in the comment section. Like, share and subscribe.